बिहार के गया जिले के वजीर गंज प्रकंट के मध्य विद्यालाय बढ़ी विगहा में शुक्रवा को मध्याह भोजन खाने के दौरान एक छात्रा की थाली में छिपकली मिलने से हर कम्प मच गया और खाना खा रहे सभी बच्चों को खाने से रोग दिया और बचे हुए खाना को फेक कर बच्चों को इलाज के लिए वजीर गंज CHC लाया गया प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी नंदलाल प्रसाद ने बताया कि लगभग 82 बच्चों को इलाज के लिए लाया गया था, जिसमें सभी को प्राथमिक उपचार के बाद घर वापस भेज दिया गया पांच छात्राओं को विशेश चिकित्सा की गई है प्रभारी प्रधन अध्यापक अखिलेश ने बताया कि मैं पहले भोजन की जाँच कर चुका था, उस समय मुझे कोई चिपकली नहीं दिखी, मैंने भोजन चखा भी था कुछ समय बाद जब बच्चों को खाना परोसा जाने लगा तो एक छात्रा के थाली में छोटी छिपकली दिखी, जिससे सभी बच्चे एवं शिक्षक घबरा गए और खाना को तुरंत रोपकर उसे फैंकवाया गया तथा खाना खा चुके सभी बच्चों को अविलंद वजीरगंज CHC लाया गया सूचना मिलने पर बीडियो आनंद प्रकाश बीयो के दार प्रसाद रजक CHC पहुँचकर बच्चों के स्थिती एवं इलाज का जाय जालिया और त्वरित कार रवाई करते हुए संबंधित विद्यालय के रसोई घर एवं कार्याले को सील कर दिया है वीडियो आनंद प्रकाश बीयो के दार प्रसाद रजक एवं मध्याह भोजन प्रभारी देवानंद प्रसाद से मामले में कर्मियों के विरूद्ध कार रवाई करते हुए जांच प्रतिवेदन अविलंग प्रस्तत करने का आदेश दिया है बिहार से राजेश कुमार की रिपोर्ट सबने से राज सर्व कशने करते हैं मलब बहुं स现在 Demand लाय भाग सहाट श्राइवे सबस्स भातेफे समें रभल मोटाविशक्राशं करें खुझ ग्षिम में गालें सकते चाओ हम नहीं देगिंга। क्युह राजेय टा म्यातिया कर Brittany हुटे चिस्पाना नहीं बुड़ेखे शाड ने घिले भूद्स वारे खाना के बारे खाना किया आप जो खाना कोई खांद क मुनलते खाते हैं लोला च्षुटी है था गालते है था जय मुद्स कानो ख़ाय पुर खायते हैं用 खाना खायत उत ब।बहाँ था च्षोटी चछी अच्छी जाह ढूत थिक हिता हमें पर दॉड़की करेंगी